नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, आपके साथ मैं हूं ऋचा शर्मा। आज उनतीस नवंबर है, यानी कि उनतीस नवंबर वो तारीख थी जब bihar में मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाना था, लेकिन तत्काल के लिए इसे टाल दिया गया है। अगली तारीख अब तक सामने नहीं आई है, लेकिन इतना स्पष्ट है कि bihar में राज्यसभा चुनाव के बाद राज्यपाल कोटे से विधान परिषद के बारह सदस्यों के निर्वाचन होने के बाद मंत्रिमंडल का विस्तार किया जाएगा। उनतीस नवंबर को होने वाली मंत्रिमंडल के विस्तार की तारीख बढ़ गई है। अब मंत्रिमंडल के विस्तार की अगली तारीख राज्यसभा चुनाव के बाद और राज्यपाल कोटे से विधान परिषद के बारह सदस्यों के निर्वाचन के बाद ही तय किया जाएगा। सूत्रों के मुताबिक शीतकालीन सत्र में विधानसभा अध्यक्ष के चुनाव में विपक्ष ने अड़चनें पैदा कर दी। इसको देखते हुए सरकार अभी सभी कदम फूंक फूंक कर रखेगी। नीतीश कुमार किसी भी मोर्चे पर रिस्क नहीं लेना चाहते। bihar सरकार कोई भी कदम जल्दबाजी में नहीं उठाना चाहती है। मंत्रिमंडल के विस्तार से पहले सरकार अपने आप को पूरी तरीके से मजबूत कर लेगी। राज्यसभा चुनाव अगले पंद्रह दिनों में संपन्न हो जाएगा। चौदह दिसंबर को चुनाव की तारीख रखी गई है। बीजेपी ने अपने उम्मीदवार के तौर पर सुशील मोदी के नाम को आगे बढ़ाया है। वहीं आरजेडी भी इस चुनाव में अपना प्रत्याशी उतारने जा रही है। इस परिस्थिति में चुनाव लाजमी है। वहीं इस दौरान एनडीए विधान परिषद खाली पड़े सीटों को भी भरने की कोशिश करेगी। राज्यपाल कोटे से बारह उम्मीदवार विधान परिषद के सदस्य बनेंगे। ऐसे में राज्यसभा चुनाव और विधान परिषद के सदस्यों की नियुक्ति के बाद ही नीतीश कुमार की नई कैबिनेट का विस्तार होगा। सोलह नवंबर को नीतीश कुमार ने एनडीए के घटक दलों के नेताओं के साथ शपथ ली थी। उस दौरान सांकेतिक तौर पर कुछ विधायकों ने ही मंत्री के तौर पर शपथ ली। एक एक मंत्री को पांच पांच विभागों की जिम्मेदारी दे दी गई। डिप्यूटी सीएम तारकिशोर प्रसाद के पास छह विभाग हैं। वहीं विजय चौधरी और अशोक चौधरी को पांच विभाग, जबकि विजेंद्र प्रसाद यादव को चार विभाग दिए गए हैं। उप मुख्यमंत्री रेणु देवी, मंगल पांडे, अमरेंद्र प्रताप और जीवेश कुमार को तीन तीन विभाग देखने होंगे। राम सूरत राय और संतोष कुमार सुमन दो दो विभागों की जिम्मेदारी देखेंगे। शीला कुमारी, मुकेश सहनी और रामप्रीत पासवान एक एक विभाग, जबकि मेवालाल चौधरी इस्तीफा दे चुके हैं। एनडीए को मिले जनादेश में बीजेपी बड़े भाई की भूमिका में है। इस लिहाज से बीजेपी को जदयू से अधिक विभाग मिले हैं। पहले की सरकार में डिप्यूटी सीएम समेत भाजपा कोटे से सिर्फ तेरह विधायक ही थे, जबकि सीएम मिलाकर बाईस लोग जदयू से मंत्री थे। अगर विस्तार हुआ तो बारह और लोग मंत्री पद की शपथ ले सकते हैं। इस लिहाज से बीजेपी के उन्नीस मंत्री हो जाएंगे। वहीं वहीं अभी जेडीयू के चार मंत्री बने, वहीं ग्यारह आगे शपथ ले सकते हैं। bihar में कुल चौवालीस विभाग हैं, लेकिन यहाँ मंत्रियों के लिए छत्तीस पद ही स्वीकृत किए गए हैं। जो विभाग बचते हैं उन्हें मुख्यमंत्री देखते हैं। तो नीतीश कैबिनेट का विस्तार अब, अब बहुत ही जल्द होने वाला है, लेकिन उसके लिए अब राज्यसभा चुनाव के तक इंतजार करना पड़ेगा। लेकिन इसके साथ ग्यारह ऐसे नेता हैं जो कि मंत्री पद का शपथ लेंगे। फिलहाल के लिए इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे News4Nation. नमस्कार।